केंद्रीय मंत्री और हमीरपुर संसदीय सीट से भाजपा प्रत्याशी अनुराग सिंह ठाकुर आज ऊना जिला के विभिन्न स्थानों पर पार्टी कार्यक्रमों में भाग ले रहे हैं। उन्होंने आज ऊना विधानसभा क्षेत्र के बसदेहड़ा व हरोली में अनुसूचित जाति मोर्चा सम्मेलन में हिस्सा लिया। बसदेहड़ा में विधायक सतपाल सिंह सत्ती के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने केंद्रीय मंत्री का गर्मजोशी से स्वागत किया। मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कांग्रेस द्वारा कंगना रनौत को लेकर किए जा रहे हमलों का जवाब देते हुए कहा कि जब किसी राजनीतिक दल के पास जनता को बताने के लिए अपनी कोई उपलब्धि नहीं होती तो वे मुद्दों से भटकाने और गुमराह करने का प्रयास करते हुए इसी प्रकार की बयानबाजी करता है। यहाँ तक कि राहुल गांधी ने भी अपना मुकाबला शक्ति से होने की बात कहकर महिला विरोधी मानसिकता का परिचय दिया है।
मुझे लगता है जब किसी राजनीतिक दल के पास अपनी सरकार की उपलब्धियाँ गिनाने के लिए ना हो तो सुबह शाम उनका काम केवल इतना है कि नए मुद्दे और मेन मुद्दों से भटकाने का काम क्या करना है। महिला होने का और महिलाओं के प्रति कांग्रेस की सोच ये राहुल गांधी जी से शुरू हुई और एक के बाद उनके बाकी नेताओं ने महिलाओं के ऊपर कीचड़ उछालना शुरू कर दिया। ये कांग्रेस की सोच दिखती है कि महिला विरोधी है।
कांग्रेस द्वारा भाजपा पर केंद्रीय जाँच एजेंसी का दुरुपयोग करने के आरोपों का जवाब देते हुए अनुराग ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस के सांसदों के घर जब सैकड़ों करोड़ों रुपए पकड़े जा रहे हैं तो इसे किस तरह केंद्रीय जाँच एजेंसी का दुरुपयोग बताया जा सकता है।
के सांसद के घर साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया मिलेगा तो क्या जाँच नहीं होगी? तृणमूल पार्टी के मंत्रियों के घरों में एक के पैंसठ करोड़, एक में कितने करोड़ मिलते हैं तो क्या जाँच ना हो? शराब घोटाले में सैकड़ों करोड़ खा जाने वाली आम आदमी पार्टी जो कभी भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करने की बात करती थी, क्या देश भ्रष्टाचार के खिलाफ जाँच ना करे? क्या इंतजार करे कि देश के हर बार चुनाव खत्म होंगे तब जाके जाँच शुरू होगी? जाँच एजेंसियाँ स्वतंत्र है, जहाँ उनको लगता है किसी ने घोटाला किया उनको गिरफ्तार कर।
केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस का घोषणा पत्र पूरी तरह से देश को बांटने वाला है। उन्होंने कहा कि जिस तरह की रणनीति के साथ अंग्रेजों ने भारत पर शासन किया, कुछ इस तरह की रणनीति को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस ने इस घोषणा पत्र का निर्माण किया है। उसकी एक के बाद दूसरी लाइन पढ़ी जाए तो वो अपने आप में भारत विरोधी साबित होती है।
कांग्रेस का मैनिफेस्टो लगता है देश के टुकड़े करना चाहते हैं, देश को कई हिस्सों में बांटना चाहते हैं, मानसिकता दिखती है कि देश को पीछे कैसे ले जाना चाहते हैं। एक के बाद दूसरा उनकी घोषणा पत्र की लाइन पढ़ोगे तो कांग्रेस की सोच वैसी लगती है जैसे एक समय अंग्रेजों की थी बांटो और राज करो, और गुलामी की मानसिकता वाली वैसे ही सब इसमें देखने को मिलता है।